Dear students, welcome to the STP Computer Education. Students, आज की इस वीडियो में हमें JavaScript का chapter number 23 match function with registry expression को कंटेन करना है। स्टूडेंट्स, regular expression को हम पैटर्न मैच करने के लिए और किसी भी टेक्स्ट के अंदर से कुछ सर्च करने के लिए या फिर उसमें से रिप्लेस करने के लिए हम regular expression का यूज़ करते हैं। लेकिन जो regular expression की जो डेफिनेशन आपको तभी सही से समझ में आएगी जब आप इस Match function को पढ़ लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम सीखते हैं Match function को। तो जो यहाँ पे देखिए, Match function क्या करता है, किसी भी strings के अंदर से किसी भी टेक्स्ट को फाइंड आउट करने का काम करता है। अब ये कैसे होगा, चलिए उसका प्रैक्टिकल देखते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने स्क्रिप्ट चालू कर रखी है बॉडी में और मैं इसमें एक वेरिएबल बनाता हूँ x के नाम से, ओके। और इस x के अंदर मैं कुछ strings को यहाँ पे स्टोर करता हूँ। सो देखिए मैंने यहाँ पे राइट किया I am from Delhi, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ इस strings के अंदर से मैं फ्रॉम को फाइंड आउट करूँ या फिर दिल्ली को फाइंड आउट करूँ, ठीक है। तो ये कैसे होगा ज़रा वो देखिएगा, और Match function कैसे काम करता है ज़रा वो भी एक बार समझने की कोशिश करिएगा, ठीक है। अब मेरे को Match function किस में लगाना है, इस टेक्स्ट पे लगाना है, इस strings पे लगाना है। तो ये और ये strings कहाँ पे है हमारा, इस वेरिएबल में। तो मैं यहाँ नीचे क्या करूँगा, वेरिएबल को ऐसे राइट करूँगा। तो ये वेरिएबल लिखने का मतलब यहाँ पे क्या लिखा है मैंने, इसी strings को यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। तो अब मैं इस टेक्स्ट के अंदर या फिर इस वेरिएबल में क्या लगाऊंगा, ऐसे Match function लगाऊंगा, कुछ इस तरह से। Match function मैं इसे बोल रहा हूँ, क्यों? क्योंकि देखो match के सामने क्या ओपन है, पैरेंथेसिस ओपन है, ठीक है। अब आपको जो भी फाइंड आउट करना है आप इस match के अंदर, मीन्स इस पैरामीटर के अंदर यहाँ पे राइट कर दो, ठीक है। जो भी हम पैरेंथेसिस के अंदर कुछ भी टेक्स्ट लिखते हैं तो इसको हम बोलते हैं, मैंने यहाँ पे पैरामीटर राइट किया है, ठीक है। तो आप याद रखिएगा इसके अंदर हम जो भी कुछ राइट करेंगे उसे हम क्या बोलेंगे, पैरामीटर बोलेंगे, ठीक है। तो जो भी टेक्स्ट आपको फाइंड आउट करना है इस लाइन में से उसको आप यहाँ पे राइट कर दीजिए, ओके। तो जैसे कि मैं इसमें से दिल्ली फाइंड आउट करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे ऐसे लिख दूंगा दिल्ली, ठीक है। और अगर इस स्टेटमेंट को, इस पूरी स्टेटमेंट को इस सेकंड लाइन में आप जो देख रहे हो ये वाली पूरी स्टेटमेंट, अब ये स्टेटमेंट मेरे को क्या रिटर्न करके देगी, ठीक है। तो जरा वो देखिए, मैं यहाँ पे एक वेरिएबल बना लेता हूँ z के नाम से, और यहाँ पे नीचे विंडो डॉट अलर्ट में इस z को मैं यहाँ पे पास करके आपको दिखाता हूँ कि ये मेरे को क्या रिटर्न करेगा। तो जो यहाँ पे देखिएगा, एक बार समझने की एक बार फिर से कोशिश करिए कि इसके इस x में से match होगा, क्या match होगा? ये दिल्ली वर्ड match होगा। अगर इस x के अंदर दिल्ली वर्ड match हो जाएगा तो जो ये वाली स्टेटमेंट है ये हमें इस z के अंदर दिल्ली वर्ड को ही रिटर्न कर देगी, ठीक है। लेकिन अगर इस स्टेटमेंट में से, इस लाइन के अंदर से दिल्ली वर्ड अगर इसको नहीं मिलता है तो ये स्टेटमेंट हमारी इस z के अंदर नल वैल्यू को रिटर्न कर देगी, ठीक है। तो जो है सेव कर लीजिए इसको और देखते हैं ये अभी हमें दिल्ली रिटर्न करता है। ओके, सो मैंने इसे देखो रिलोड किया और देखो इसने मेरे को क्या रिटर्न किया, दिल्ली रिटर्न किया। लेकिन अगर ऐसा टेक्स्ट मैं इसमें राइट कर दूँ जो इस लाइन में है ही नहीं, तो देखो क्या होगा। जैसे मैंने इसे टाइप कर दिया, ठीक है, सेव करके रन करता हूँ तो देखिएगा ये हमें क्या रिटर्न करेगा। तो देखो मैंने इसे रिलोड किया तो इसने मेरे को क्या रिटर्न किया, नल रिटर्न किया। ओके, सो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कि Match function कैसे वर्क करता है। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, इस Match function को हम फॉर्म के रिस्पेक्ट में सीखते हैं, ठीक है। तो फॉर्म के रिस्पेक्ट में सीखने के लिए आ जाइए यहाँ पे ऊपर बॉडी में और यहाँ पे मैं एक फॉर्म बनाता हूँ, ठीक है। एक ऐसा फॉर्म जो हमसे ईमेल आईडी हमारा मांगेगा, ठीक है। तो मैंने इस फॉर्म में यहाँ पे पहले ईमेल डाल दिया, ईमेल आईडी, और फिर यहाँ पे ब्रेक लगा देता हूँ कि जो भी मेरा इनपुट बॉक्स बने वो एक लाइन छोड़ के नीचे बने, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे लगाया इनपुट टाइप ईमेल, ओके। यहाँ पे नेम एट्रीब्यूट दे दो और ये डिफाइन कर दो जो ये इनपुट टाइप आपने बनाया है वो किसके लिए है, ईमेल के लिए है, ठीक है। इसको JavaScript में सेलेक्ट करने के लिए आप इसमें आईडी पास कर दो, तो मैं इसमें आईडी भी ईमेल ही पास कर देता हूँ जिससे कि मैं इसे JavaScript में सेलेक्ट कर सकूँ। ओके, अब अगर मैं इसे सेव करूँ और यहाँ पे एक मिनट नीचे एक सबमिट बटन भी मैं बना लेता हूँ, इनपुट टाइप सबमिट, ठीक है। सेव करके अगर मैं इसे रन करता हूँ तो देखिए मेरे को कुछ इस तरह से रिजल्ट यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। अब जैसे कि देखो मैं यहाँ पे ये ईमेल डाल देता हूँ, ठीक है, और सबमिट पे क्लिक करता हूँ तो देखो सही से ये सबमिट हो चुका है, देख रहे हैं यहाँ पे ऊपर देखो सबमिट हो गया। लेकिन अगर मैं इसके अंदर कुछ गलत टेक्स्ट ऐसे ही टाइप कर दूँ और सबमिट करूँ तो देखो क्या ये सबमिट होगा, देखो ये सबमिट नहीं होगा। देखो ऊपर इसने मेरे को मैसेज दे दिया, क्या मैसेज दे दिया जब मैं सबमिट कर रहा हूँ तो please include an at the rate symbol, ठीक है।
मतलब ये कह रहा है जो भी आपने यहाँ पे ईमेल डाला है उसके अंदर एट द रेट का सिंबल नहीं है और ऐसा भी कोई ईमेल आईडी नहीं होती जिसके अंदर एट द रेट सिंबल नहीं होता है। तो इसमें क्या है, एक वैलिडेशन लगी हुई है कि अगर इसके अंदर एट द रेट का सिंबल नहीं होगा तो ये डेटा सर्वर तक नहीं पहुँच पाएगा, ठीक है। तो हम भी अभी क्या करने वाले हैं, इस ईमेल आईडी के अंदर एक वैलिडेशन लगाने वाले हैं कि इस ईमेल आईडी के अंदर आप याहू मेल डॉट कॉम की ही आईडी सेंड कर सको, जीमेल की आईडी सेंड ना कर सको, ठीक है। तो अब ये फंक्शनैलिटी या फिर ये वैलिडेशन हम इसके अंदर कैसे करेंगे, चलिए उसको सीखते हैं। तो सबसे पहले आपको इसके अंदर के टेक्स्ट को एग्जामिन करना होगा कि यूज़र ने ईमेल आईडी टाइप कौन सी की है, ठीक है। सो आई थिंक मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ तो समझ में आ ही गया होगा और ये चीज़ पहले से पता ही होगा कि किस तरह से हम किसी भी इनपुट बॉक्स के अंदर की जो वैल्यू है, जो भी यूज़र टाइप कर रहा है, उसे कैसे एग्जामिन करते हैं। तो चलो यहाँ पे आ जाइए स्क्रिप्ट के अंदर और मैं यहाँ पे एक वेरिएबल बना लेता हूँ यूज़र इनपुट के नाम से। मीन्स जो भी यूज़र टाइप करेगा वो किस में जाएगा, यूज़र इनपुट इनपुट नाम के वेरिएबल में जाएगा, ठीक है। सो मैं यहाँ पे document dot get element by ID के माध्यम से इसे सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने ईमेल ऐसे टाइप कर दिया, तो ईमेल लिखने का मतलब क्या है, यहाँ पे मैंने आईडी की वैल्यू राइट कर दी, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे मैं डॉट देके वैल्यू यहाँ राइट कर लूँगा तो क्या होगा, अब जो भी यूज़र इस इनपुट में टाइप करेगा वो कहाँ आएगा, यूज़र इनपुट के अंदर आ जाएगा, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, इस यूज़र इनपुट के अंदर से मैच करके देखूँगा कि जो ईमेल आईडी उसमें डली है क्या उसके अंदर से क्या याहू मेल डॉट कॉम रिटर्न है या नहीं, ठीक है। तो देखो मैं यहाँ पे ऐसे टाइप करता हूँ, पहले लिखूँगा यूज़र इनपुट में ऐसे Match function लगाऊंगा और इस Match function के अंदर ऐसे राइट करूँगा याहू मेल डॉट कॉम। जैसे कि आपको याद होगा जब आप लोग जीमेल की आईडी लिखते हो तो यहाँ पे कुछ इस तरह से देखो होता है ना, जैसे मेरी आईडी है Amit Kumar Kushwaha seventy four at the rate Gmail dot com, means आप लास्ट में क्या लगाते हो, at the rate Gmail dot com. वैसे ही याहू की भी होती है जिसमें क्या लगता है, at the rate Yahoo mail dot com, ठीक है। तो आई थिंक आप समझ गए। अब हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, ये मैच करके देख रहे हैं क्या यूज़र इनपुट ने जो भी टाइप किया है उसके अंदर याहू मेल डॉट कॉम राइट है या नहीं, ठीक है। अब हम अभी क्या करेंगे, इसको एक कंडीशन के तौर पे लेके चलते हैं, ठीक है। किसके तौर पे लेके चलेंगे इसे, कंडीशन के तौर पे। और मैं कंडीशन लगा रहा हूँ तो कैसे लगेगी, इसके बाद हम अगर क्वेश्चन मार्क दे दें तो क्या होगा, ये टर्नरी ऑपरेटर, ठीक है। अब होने क्या वाला है जरा वो ध्यान से समझिएगा, समझिए इसे। यहाँ पे मैंने लिखा है अगर यूज़र ने अगर यूज़र ने यहाँ पे Yahoo mail dot com write किया है तो क्या हो, और अगर Yahoo mail dot com write नहीं किया है तो क्या हो, ये आपको डिफाइन करना है। तो अगर यूज़र ने इनपुट बॉक्स में Yahoo mail dot com write कर दिया है तो क्या होना चाहिए, तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ विंडो डॉट अलर्ट हो, ठीक है, क्या हो, विंडो डॉट अलर्ट हो और उसमें लिखा हुआ है मेल एक्सेप्टेड, ठीक है। लेकिन अगर user Yahoo mail dot com write नहीं करता है तो मैसेज आए मेल नॉट एक्सेप्टेड, ठीक है। तो मैं यहाँ पे विंडो डॉट अलर्ट ऐसे पास करता हूँ और इसमें राइट कर देता हूँ मेल नॉट एक्सेप्टेड, ओके, कुछ इस तरह से। सो आई थिंक आप समझ गए यहाँ पे क्या हो रहा है। यूज़र जो भी इनपुट कर रहा है वो मैच करके देखा जा रहा है। अगर यूज़र ने याहू मेल डॉट कॉम इस इनपुट में राइट कर दिया है तो विंडो डॉट अलर्ट हो मेल एक्सेप्टेड। अगर याहू मेल डॉट कॉम नहीं लिखा तो क्या है, मेल नॉट एक्सेप्टेड। लेकिन जो यहाँ ध्यान दीजिए, हमने क्या किया है, यहाँ पे इसे किसी भी फंक्शन में नहीं रखा है तो ये डायरेक्ट कॉल हो जाएगा, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, इसी के लिए एक फंक्शन बना लेता हूँ और मैं इसे सबमिट पे कॉल करवा दूँगा, ठीक है। सो मैं यहाँ पे इसे फंक्शन बना लेता हूँ एस टी पी के नाम से, और इसी के अंदर जितनी भी इंस्ट्रक्शंस हैं, स्टेटमेंट है, इसको मैं यहाँ से कट कर लूँगा और इस फंक्शन के अंदर ऐसे पेस्ट कर दूँगा, ओके। अब मैं इस फंक्शन को, एस टी पी वाले फंक्शन को इस इनपुट टाइप सबमिट पे कॉल करवा लेता हूँ। तो मैं इसे ऑन क्लिक पे ऐसे कॉल करा लेता हूँ कुछ इस तरह से, ठीक है। अब मैं इसे सेव करूँगा और इसे रन करके देखूँगा क्या ये सही से वर्क करता है या नहीं। तो ये देखिए स्टूडेंट्स, मैंने यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी डाल दी Amit Kumar Kushwaha seventy four at the rate Gmail dot com, ठीक है। अब अगर देखो मैं यहाँ सबमिट करता हूँ तो देखिए क्या मैसेज आता है। तो मैंने देखो सबमिट किया और यहाँ पे क्या मैसेज आया, मेल नॉट एक्सेप्टेड, मतलब कि ये मेल आपका एक्सेप्ट नहीं होगा जब तक आप यहाँ पे जी, जी मेल डॉट कॉम लिखे रहोगे तो मेल एक्सेप्ट नहीं होगा। अगर याहू मेल डालते हो तो ही एक्सेप्ट होगा। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, याहू मेल डाल के देखते हैं। सो मैंने यहाँ पे डाला Amit at the rate Yahoo mail dot com, ठीक है। सबमिट पे क्लिक करता हूँ तो देख रहे हैं अलर्ट आया मेल एक्सेप्टेड, ठीक है। तो आई थिंक आपको सही से अब समझ में आ गया होगा कि किस तरह से आप मेल फंक्शन का, सॉरी मेल फंक्शन कह रहा हूँ, Match function का आप यूज़ सीख गए होंगे। दो तरीके से मैंने आपको Match function का यूज़ सिखा दिया है। एक तो आप सीधा वेरिएबल के अंदर से ही निकाल सकते हो और आपको ये भी पता है कि ये हमें क्या रिटर्न करता है, ओके।
और आपने इस Match function को फॉर्म के रिस्पेक्ट में कंडीशन के साथ भी सीख लिया है, ठीक है। अब हम सीखते हैं रजिस्ट्री या फिर रजिस्ट्रेशन ऑपरेटर को, ठीक है, सॉरी ऑपरेटर कह रहा हूँ मैं, रजिस्ट्री एक्सप्रेशन को। आप देखो इसे रजिस्ट्री एक्सप्रेशन भी कह सकते हो या फिर regular expression भी कह सकते हो, ओके। अब सीखते हैं इसका यूज़। अब regular expression का यूज़ हम तब करते हैं जब हमें कोई पैटर्न बनाना हो और उस पैटर्न को match करके देखना हो, ठीक है, या फिर सर्च की फंक्शनैलिटी बनानी हो या फिर रिप्लेस की, ठीक है। याद होगा आपको हम फेक पाथ रिप्लेस करना हमने सीखा था इसी regular expression के माध्यम से, याद होगा आपको, ठीक है। तो अभी हम क्या सीखने वाले हैं यहाँ पे, पैटर्न मैचिंग फंक्शनैलिटी को, ठीक है। अब पैटर्न मैचिंग का मतलब क्या है और इसे हम क्यों यूज़ करते हैं, जरा वो समझने की कोशिश करिए, ठीक है। तो जो यहाँ पे देखो, अब मैं ये चाहता हूँ इस फॉर्म के अंदर जो ये ईमेल वाला बॉक्स देख रहे हैं ना, इसके अंदर मैं ये चाहता हूँ कि यूज़र कैपिटल लेटर भी टाइप करे, स्मॉल लेटर भी टाइप करे और नंबर भी टाइप करे, ठीक है। तब जाके ईमेल एक्सेप्ट हो, या फिर ईमेल की जगह मैं यहाँ पे पासवर्ड अगर राइट कर देता हूँ, जैसे देखो यहाँ पे मैंने क्या राइट किया, पासवर्ड, ठीक है। इनपुट टाइप यहाँ पे मैं पासवर्ड कर देता हूँ ईमेल की जगह, ठीक है। अब आप सही से समझ पाएंगे। अब यहाँ देखो ये नेम ईमेल ही रहने देता हूँ अभी फ़िलहाल, आईडी भी ईमेल रहने देता हूँ। आप समझिएगा कि जो इनपुट बॉक्स है अब ये ईमेल नहीं है, ये पासवर्ड बन चुका है, ठीक है। तो अब मैं ये चाहता हूँ कि यूज़र जब पासवर्ड डाले तो उस पासवर्ड के अंदर एक कैपिटल लेटर भी हो, एक स्मॉल लेटर भी हो और साथ ही साथ एक नंबर भी हो, ठीक है। ये तीनों चीज़ जब तक नहीं होगी उसके पासवर्ड के अंदर, तब तक हम उस पासवर्ड को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो अब देखो आपको क्या करना होगा, इस match के अंदर आपको छोटी A B C D A to Z लिखनी पड़ेगी, क्योंकि अब यूज़र तो कुछ भी पासवर्ड डाल सकता है, ठीक है। या फिर आपको क्या लिखना होगा, पूरा ज़ीरो से लेके नाइन तक आपको पूरी काउंटिंग भी लिखनी होगी, या फिर आपको अगर कैपिटल लेटर्स भी दे रहे हो तो आपको कैपिटल लेटर में ए बी सी डी पूरी जेड तक आपको इसके अंदर राइट करनी पड़ेगी, तभी तो आप जो भी यूज़र यहाँ पे इनपुट कर रहा है उसे match कर पाओगे, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आप regular expression का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अब यूज़ कैसे होगा ज़रा वो देखिए यहाँ पे। सो यहाँ देखिए regular expression का एक syntax होता है, पहले स्लैश, फिर पैटर्न आप राइट करो, फिर स्लैश आप दो और फिर मॉडिफायर दो, ठीक है। तो ये एक तरीके का syntax है आपके regular expression का, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल में देखिए, जैसे आपको कैपिटल लेटर का regular expression बनाना है, ठीक है। तो आप क्या दोगे, पहले स्लैश ऐसे, ठीक है, फिर एंगल ब्रैकेट ओपन करोगे, सॉरी एंगल ब्रैकेट कह रहा हूँ, बिग ब्रैकेट्स ओपन करोगे, उसमें कैपिटल ए हाइफन जेड, इसका मतलब ये होता है आपने ए से लेकर के जेड तक के लेटर्स को यहाँ पे राइट कर दिया है, ठीक है, और स्लैश दोगे और उसके बाद आप यहाँ पे मॉडिफायर को डाल दोगे। अब यहाँ पे मैंने जी क्यों डाला, ठीक है, ज़रा वो समझिए मॉडिफायर्स क्या है।
तो मॉडिफायर्स आपका यहाँ पे टू टाइप्स के हैं, एक का केस सेंसिटिव है, एक का केस इनसेंसिटिव है। अब केस सेंसिटिव और इनसेंसिटिव को भी आप समझ लीजिए अच्छे से कि क्या है, ठीक है। केस सेंसिटिव का मतलब ये होता है कि अगर कैपिटल में वर्ड लिखा है तो कैपिटल में ही होना चाहिए, और अगर स्मॉल में लिखा है तो स्मॉल में ही होना चाहिए, ठीक है। और केस इनसेंसिटिव का मतलब ये होता है अगर आपने कैपिटल में राइट किया है लेकिन अगर आप स्मॉल भी राइट कर दोगे तो भी चल जाएगा, ठीक है। मतलब आपके लेटर्स अपर और लोअर हो तो भी चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन केस सेंसिटिव का मतलब ये होता है कि जैसा राइट है वैसा ही आपको भी राइट करना है, वरना वो वर्क नहीं करेगा। जैसे कि यहाँ पे हम लोग राइट करते हैं ना document dot get element by ID में, तो देखो एलिमेंट में ई कैपिटल लिखते हैं, बाई कैपिटल का बी कैपिटल लिखते हैं और आईडी का आई कैपिटल लिखते हैं। क्यों ऐसा लिखते हैं? अगर आप यहाँ ई छोटा कर दोगे तो क्या ये वर्क करेगा? नहीं करेगा। तो इसी को हम कहते हैं केस सेंसिटिव, ठीक है। अब यहीं पे देखो, जैसे मैं यहाँ पे क्या करता हूँ ना कि ये याहू डॉट कॉम वाली मेल आईडी है ना, मैं इसको पहले कंट्रोल जेड करके पहले जैसा कर देता हूँ। अब यहाँ देखो, हमने यहाँ पे सो हमने यहाँ पे देखिए क्या किया था, ईमेल में एक कंडीशन लगाई थी, वैलिडेशन लगाया था कि उसमें याहू मेल डॉट कॉम होना चाहिए। अगर मैं यहाँ पे याहू का वाई कैपिटल कर दूँ, ठीक है, याहू का वाई कैपिटल कर दूँगा तो देखना वहाँ पे भी आपको इस इनपुट के अंदर भी आपको वाई को कैपिटल ही करना होगा, ठीक है। तो जो देखिए टेस्टिंग कर लेते हैं एक बार। अब देखो जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ Amit at the rate Yahoo mail dot com, देखो यही लिखा था ना हमने पहले, लेकिन इसमें देखो वाई छोटा है। अब देखना ये एक्सेप्ट होगा या नहीं। तो देखो क्या कह रहा है ये, मेल नॉट एक्सेप्टेड। क्यों नहीं एक्सेप्ट कर रहा है? क्योंकि इसमें वाई हमने स्मॉल में राइट किया है और यहाँ पे अंदर हमने Match function में क्या राइट किया है, वाई कैपिटल राइट किया है। तो यही होता है केस सेंसिटिव। मतलब इससे आप ये समझ जाइए कि आप जो भी मैच करवाना चाहते हो, जो भी यहाँ टेक्स्ट राइट कर रहे हो, उसका केस भी क्या है, सेंसिटिव है, इनसेंसिटिव नहीं है, ठीक है। अब यहाँ देखो, अगर मैं यहाँ पे सही तरीके से ईमेल आईडी राइट कर दूँ Amit at the rate Yahoo mail dot com, ठीक है, और यहाँ पे देखो वाई जो है इसको मैं कैपिटल लेटर्स में राइट करता हूँ। अब, अब अगर मैं सबमिट कर दूँ तो देखो यहाँ पे क्या आ गया, मेल एक्सेप्टेड आ गया, ठीक है। तो आई थिंक आप सही से समझ गए कि किस तरह से हम यूज़ करते हैं कैपिटल लेटर्स स्मॉल लेटर्स के पैटर्न मॉडिफायर्स को, ठीक है। या फिर आप ये समझ गए होंगे केस सेंसिटिव क्या होता है और केस इनसेंसिटिव क्या होता है, ओके।
स्टूडेंट्स, अब हम क्या करेंगे, इस regular expression को सही ढंग से और सही तरीके से सीखने की कोशिश करते हैं। तो बाकी तो वैसे मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि किस तरह से यहाँ पे हम क्यों यहाँ पे मॉडिफायर में जी लिखते हैं। अगर यहाँ पे हम जी लिखेंगे तो क्या होगा, इसका जो भी केस सेंसिटिव है ये केस सेंसिटिव रहेगा, लेकिन अगर हम यहाँ जी की जगह आई लिखेंगे तो इनका केस जो है इनसेंसिटिव हो जाएगा। मीन्स यहाँ पे अगर हम ए टू जेड कैपिटल में लिखे हैं तो क्या होगा, आप अगर लोअर केस में भी ए टू जेड लिख दोगे तो ये भी एक्सेप्ट कर लेगा, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है, हमें इसका केस सेंसिटिव ही रखना है, ठीक है। तो अब हम क्या करने वाले हैं, जरा ध्यान से देखिएगा। इस regular expression के रिस्पेक्ट में हम एक बहुत बड़ी फंक्शनैलिटी बनाने जा रहे हैं पासवर्ड की, ठीक है। तो ज़रा उसकी फंक्शनैलिटी के बारे में आप थोड़ा समझ लीजिए। मैं ये चाहता हूँ पासवर्ड जो भी हम राइट करें उसमें कैपिटल लेटर हो, स्मॉल लेटर हो और नंबर भी हो। अगर ये तीनों चीज़ उस पासवर्ड के अंदर होगी तो यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे पास नीचे लिखा आ जाएगा पासवर्ड एक्सेप्टेड, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पे ये तीनों चीज़ नहीं होगी तो यहाँ नीचे लिखा हुआ क्या है, पासवर्ड नॉट एक्सेप्टेड, ठीक है। तो हम कुछ इस तरह से हम एक फंक्शनैलिटी बनाने जा रहे हैं पासवर्ड की, ओके। तो चलिए हम क्या करते हैं, जो हमने ये फॉर्म बना रखा है ईमेल वाला, इसको पहले हम पासवर्ड में कन्वर्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ देख रहे हैं ईमेल आईडी है, तो मैं यहाँ ईमेल आईडी की जगह पासवर्ड राइट कर देता हूँ और यहाँ पे इनपुट टाइप ईमेल है, इसको भी मैं यहाँ पे पासवर्ड ऐसे राइट कर लूँगा। नेम भी यहाँ पे हमारा पासवर्ड हो जाएगा और यहाँ आईडी भी मैं यहाँ पे पास ऐसे राइट कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे इनपुट टाइप सबमिट ऐसे ही रहेगा, ठीक है। सेव करके रन करता हूँ, देखता हूँ किस तरह से मेरे को प्रीव्यू होता है। तो यहाँ देखिए यहाँ पे पासवर्ड आ चुका है। अब मैं इसमें कुछ भी राइट करूँगा तो ये पासवर्ड की तरह वर्क करेगा, ठीक है। सो यहाँ पे आ जाइए कोड में, और जो भी हमने स्क्रिप्ट में फंक्शनैलिटी डिफाइन करी थी इसको हम अभी डिलीट कर देते हैं, ठीक है। अब जरा सुनिए, अब हमें करना क्या है इसके अंदर। सबसे पहले उसके अंदर क्लिक करके पासवर्ड राइट करके जब हम इस इनपुट बॉक्स पे क्लिक करें, मीन्स इस बटन पे क्लिक करें सबमिट पे, तब वहाँ पे मैसेज आए कि पासवर्ड एक्सेप्टेड और पासवर्ड नॉट एक्सेप्टेड। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे नीचे फॉर्म के बाद एक h1 या फिर h2 को या फिर p एलिमेंट को इस तरह से ऑलरेडी यहाँ पे रख देंगे ताकि हम इसके अंदर मैसेज को प्रिंट कर सके इनर एचटीएमएल के माध्यम से। सो मैं इसके अंदर भी एक आईडी लगा देता हूँ एमएसजी के नाम से।
ओके, अब आ जाइए यहाँ स्क्रिप्ट के अंदर और आपको क्या करना है, सबसे पहले रजिस्ट्री expressions को यहाँ पे स्टोर करके रख लेना है वेरिएबल्स के अंदर, ठीक है। तो देखो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, पहले तो एक फ़ंक्शन बनाऊँगा, क्योंकि जो भी काम होगा हमारा फ़ंक्शन के अंदर होगा और जब फ़ंक्शन कॉल होगा तब जाके ये भी सारी इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करेंगी जो भी हम इस फ़ंक्शन में डिफाइन करने जा रहे हैं। ओके, तो आप क्या करो, सबसे पहले एक वेरिएबल बनाओ और इस वेरिएबल के अंदर जैसे मैं यहाँ पे कैपिटल के नाम से वेरिएबल बना लेता हूँ और इसके अंदर regular expression को असाइन करूँगा। देखो स्लैश कुछ इस तरह से एंगल, ये आप ब्रैकेट दे देना बिग ब्रैकेट्स, और यहाँ पे स्लैश ऐसे, ठीक है। इसके अंदर मैं चाहता हूँ कैपिटल ए से लेकर के कैपिटल जेड तक के लेटर्स स्टोर हो जाएं, ठीक है। और यहाँ पे आप क्या दोगे, जी पास कर दोगे। जी पास करने का मतलब क्या है, जी पास करने का मतलब ये है कि यहाँ पे जो आपने ये एक्सप्रेशन राइट किया है, इस एक्सप्रेशन का जो केस है वो सेंसिटिव होगा। मीन्स जो कैपिटल लेटर है तो इसके अंदर इस वेरिएबल में क्या जाएगा, कैपिटल लेटर्स ही जाएंगे। ओके, अब यहाँ पे आ जाइए, दूसरा वेरिएबल बनाइए। मैं यहाँ पे लोअर के नाम से एक वेरिएबल बना देता हूँ और इसके अंदर मैं छोटी ए बी सी डी को असाइन करूँगा, ठीक है, ए टू जेड, ठीक है। और यहाँ पे भी मैंने जी को ऐसे मॉडिफायर यहाँ पे राइट कर दिया, ठीक है। तो आप सही से समझ गए होंगे कि ये है आपका एक्सप्रेशन और ये है जी मॉडिफायर, ठीक है। और मैं एक और को यहाँ पे स्टोर कर लेता हूँ, नंबर को। तो नंबर को मैं यहाँ से ऐसे असाइन कर लेता हूँ ज़ीरो से लेके नाइन तक। अब देख रहे हैं आप यहाँ पे इस इन तीनों को यहाँ पे राइट करने का मतलब ये हुआ, इस कैपिटल वाले वेरिएबल के अंदर ए से लेके जेड तक के सारे लेटर्स आ गए होंगे, इस लोअर के अंदर स्मॉल लेटर के सारे ए से लेकर के जेड तक के लेटर्स आ गए होंगे और इस नंबर वाले वेरिएबल में ज़ीरो से लेके नाइन तक के सभी नंबर इसके अंदर स्टोर हो गए होंगे, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, सही तरीके से Match function का इसमें यूज़ कर लेंगे, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इस इनपुट टेक्स्ट, इनपुट टाइप आपने पासवर्ड लिखा है, इसके टेक्स्ट को, इसके जो भी यूज़र ने पासवर्ड राइट किया है इसको आप एग्जामिन करो, इसकी वैल्यू को, ठीक है। एग्जामिन करने के लिए पहले आप इसको सेलेक्ट कर लो। तो मैं एक वेरिएबल बना लेता हूँ यूज़र इनपुट के नाम से ही, कि यूज़र ने जो भी टाइप किया है इसमें आ जाए, ठीक है। सो मैं यहाँ पे document dot get element by ID के माध्यम से इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ पासवर्ड को।
और इसकी वैल्यू यहाँ से निकाल के किसमें स्टोर कर लूँगा, यूज़र इनपुट के अंदर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर Match function सही से लगा के देखेंगे क्या ये वर्क करता है या नहीं। ओके, तो देखिए यहाँ पे मैं लिखता हूँ यूज़र इनपुट, क्या यूज़र इनपुट के अंदर match किया, क्या match किया, कैपिटल लेटर्स, ठीक है। तो देखो मैंने यहाँ पे पहली कंडीशन लगाई, कौन सी कंडीशन लगाई, ये पहली कंडीशन है, क्या यूज़र ने जो इनपुट में मीन्स क्या जो भी यूज़र ने इसमें टाइप किया है क्या उसके अंदर कैपिटल लेटर्स match हुए, ठीक है। फिर मैं यहाँ पे दूसरी कंडीशन लगा रहा हूँ, तो दूसरी कंडीशन लगाने के लिए मैं यहाँ पे एंड ऑपरेटर का यूज़ करूँगा, ठीक है। फिर दूसरी कंडीशन के लिए आप यहाँ लिखो, क्या यूज़र इनपुट ने क्या उसके अंदर मीन्स पासवर्ड में लोअर लेटर का यूज़ किया है या नहीं, तो आप यहाँ पे ऐसे लोअर को भी ऐसे match कर लो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो दो कंडीशन हो गई, क्या यूज़र ने पासवर्ड में कैपिटल लेटर राइट किया है या लोअर लेटर राइट किया है। मीन्स ये एंड लगाने का मतलब यहाँ पे ये है कि जो पासवर्ड है उसके अंदर कैपिटल लेटर भी होने चाहिए और लोअर लेटर भी होने चाहिए। लोअर का मतलब स्मॉल लेटर्स, ठीक है। फिर से आप लॉजिकल एंड ऐसे ऑपरेटर दे दो और आप ये भी चेक करो क्या उस पासवर्ड के अंदर नंबर भी है या नहीं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे नंबर भी ऐसे चेक करता हूँ। तो मैंने यहाँ लगाया यूज़र इनपुट डॉट match और यहाँ पे पास कर देता हूँ नंबर को, ठीक है। तो यहाँ पे देखो तीन कंडीशन एक साथ चेक हो रही हैं और ये तीनों की तीनों कंडीशन कंपलसरी होनी होगी, ठीक है। कैसे कंपलसरी होगी, क्योंकि यहाँ पे हमने लॉजिकल एंड ऑपरेटर का यूज़ किया है। मतलब उस पासवर्ड में कैपिटल लेटर भी होने चाहिए, उस पासवर्ड में लोअर लेटर्स भी होने चाहिए और नंबर भी होने चाहिए। अगर ये तीनों होंगे तो क्या होगा, वो क्वेश्चन मार्क आप लगा करके मीन्स टर्नरी ऑपरेटर लगा के आप यहाँ पे राइट कर दो। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, मैं यहाँ पे ना ऐसा करता हूँ स्ट्रिंग को राइट कर देता हूँ। अगर ये तीनों है तो यहाँ पे लिखा हुआ आ जाए पासवर्ड एक्सेप्टेड, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा ना हो तो मैं कॉलन का चित्र देके यहाँ पे लिख देता हूँ पासवर्ड नॉट एक्सेप्टेड, ठीक है, और उसके बाद ऐसे क्लोज कर दूंगा। अब जो भी रिज़ल्ट आएगा वो कहाँ जाएगा, एक वेरिएबल के अंदर। तो मैं यहाँ पे रिज़ल्ट नाम का एक वेरिएबल बना लेता हूँ और इसके अंदर ये कंडीशंस चेक हो करके जो भी इसका स्ट्रिंग है वो इसमें आ जाएगा, ठीक है। अगर आपके पासवर्ड में कैपिटल लेटर, लोअर लेटर और नंबर होगा तो इसके इस रिज़ल्ट में क्या चला जाएगा, पासवर्ड एक्सेप्टेड। और अगर इन तीनों में से कोई भी एक चीज़ मिसिंग होगी तो इसमें चला जाएगा पासवर्ड नॉट एक्सेप्टेड, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इस रिज़ल्ट को इस मैसेज वाले बॉक्स के अंदर प्रिंट करके आपको दिखाता हूँ। ओके, तो मैं इस मैसेज वाले बॉक्स को सिलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पे document dot get element by I D के माध्यम से। तो मैंने यहाँ देखिए सेलेक्ट कर लिया और इसमें इनर इनर एच का यूज़ किया और इसके अंदर मैंने रिज़ल्ट को इस तरह से असाइन कर दिया, ठीक है। अब आप इसे सेव कर लो और क्या करो, इस फंक्शन को कॉल कर लो। तो देखो जो ये हमने एच नाम का फंक्शन बनाया है ये ऑलरेडी यहाँ पे ऑन क्लिक पे कॉल हो रखा है, ठीक है। तो जो यहाँ पे आ जाइए और इसे रिलोड करो एक बार। और यहाँ पे अब देखो मैं क्या करता हूँ, इस पासवर्ड में एक कैपिटल लेटर लिखता हूँ, फिर एक स्मॉल लेटर लिखता हूँ और फिर एक नंबर को लिख देता हूँ, ठीक है। अब देखो मैं एक सबमिट करता हूँ तो देखो यहाँ पे क्या आया, पासवर्ड एक्सेप्टेड आया और फिर चला गया, ठीक है। तो अब ये क्यों जा रहा है, क्योंकि जो रिटर्न फंक्शन है वो सही से वर्क कर रहा है, मीन्स जहाँ से मैसेज आ रहा है वो वहीं चला जा रहा है। तो मेरे को क्या करना होगा, इसमें रिटर्न को फॉल्स करना होगा। मैं यहाँ रिटर्न फॉल्स कर देता हूँ। और आपको ये भी बात याद होगी कि जब हम रिटर्न वाले फंक्शन को कॉल करते हैं तो यहाँ पे रिटर्न कीवर्ड का आपको यूज़ करना होता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे रिटर्न के साथ मैंने फंक्शन को कॉल कर लिया। क्यों फंक्शन को कॉल किया मैंने रिटर्न के साथ, क्योंकि फंक्शन के अंदर हमने रिटर्न कीवर्ड का यूज़ किया है। ओके, सेव करता हूँ, रिलोड करता हूँ मैं इसे, ठीक है। जूम कर लेता हूँ और यहाँ देखो मैं कैपिटल लेटर राइट किया, स्मॉल लेटर राइट किया और नंबर राइट किया। सबमिट करता हूँ तो देखो यहाँ पे क्या लिखा आया, पासवर्ड एक्सेप्टेड। लेकिन अगर मैं इसमें नंबर नहीं राइट करता, सबमिट करता हूँ तो देखो क्या लिखा आया, पासवर्ड नॉट एक्सेप्टेड। अब आपको यहाँ पे दिख नहीं रहा होगा कि मैं कैपिटल में राइट कर रहा हूँ या फिर स्मॉल लेटर्स में। तो मैं क्या करता हूँ, अभी कुछ समय के लिए यहाँ पे पासवर्ड की जगह टेक्स्ट कर देता हूँ, जिससे क्या होगा, आपको जो भी मैं टाइप करूँगा वो दिखाई देगा, ठीक है। तो देखो मैंने इसमें गया और इसमें देखो मैंने स्मॉल लेटर्स टाइप कर लिए, फिर देखो मैंने कैपिटल लेटर टाइप किया और फिर देखो मैंने कुछ नंबर्स को टाइप कर लिया, कुछ इस तरह से, ठीक है। सबमिट करता हूँ तो देखो यहाँ पे क्या आया, पासवर्ड एक्सेप्टेड। लेकिन देखो अगर मैं इसमें से नंबर हटा दूँ, सिर्फ स्मॉल लेटर और कैपिटल लेटर्स के वर्ड को रहने दूँ और सबमिट करूँ तो देखो क्या आ गया यहाँ पे, पासवर्ड नॉट एक्सेप्टेड, ठीक है। सो आई थिंक आपको समझ में आया कि किस तरह से आप इस रजिस्ट्री ऑप्शन, जो रजिस्ट्री एक्सप्रेशन है आप उसका कैसे यूज़ करोगे। सो आई थिंक अब आपको सही से समझ में आया होगा कि ये क्या है, ठीक है। इसको लिखने का मतलब क्या होता है कि ए से लेके जेड तक की सारी की सारे लेटर्स इस कैपिटल में चले गए और इस कैपिटल को हमने यहाँ match में डाल करके कंडीशन चेक कर ली, ठीक है। लेकिन अगर हमारे पास ये रजिस्ट्री या फिर regular expression नहीं होता तो हमें क्या करना होता, इस match के अंदर पूरी ए बी सी डी लिखनी होती, A B C D E F G H, ये पूरा हमें लिखना पड़ता जिससे कि हमारा टाइम काफ़ी ज़्यादा वेस्ट हो जाता।
लेकिन इस regular expression के माध्यम से हमने कैपिटल लेटर्स को भी ले लिया, स्मॉल लेटर्स को भी ले लिया और नंबर्स को भी ऐसे राइट कर लिया। ओके, सो आई थिंक आपको ये सही से समझ में आ गया होगा, और अगर ये सही से समझ में नहीं आया तो आप इस वीडियो को दोबारा से देखिए, क्योंकि मुझे पता है अभी कुछ समय आपकी जो वीडियोज़ हैं काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड आएंगी, आपको समझने में दिक्कतें आएंगी, लेकिन आप वीडियो को बार बार देखिए, आपको जो भी दिक्कतें हैं वो सही से समझ में आ जाएंगी, ठीक है। और अगर फिर भी समझ में नहीं आता है तो आप हमें कॉल करके अपनी दिक्कतों के बारे में पूछ सकते हैं, जो चीज़ आपको समझ में नहीं आ रही है, ठीक है। इसी के रिस्पेक्ट में मैं आपको एक टास्क दूंगा जिसे कि आपको कंप्लीट करके सेंड करना है, ओके। और अगर वो टास्क आपसे ना बने तो आप मुझे कॉल करके पूछ सकते हैं, okay. So thanks for watching our video, have a nice day.